हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अमन आनलिसिस में तो दोस्तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट हो सकता है क्योंकि इस वीडियो में मैं नेवी बीटेक एंट्री 2020 के बारे में बताने वाला हूँ कि इसका नोटिफिकेशन कब कब आता है eligibility क्या है यानि कि qualification क्या चाहिए इसमें जो आपका cut off percentage है यानि कि कितने number पर आपका call letter आता है और ये किस ताइप की entry है क्योंकि इस entry के बारे में ज्यादा लोगों को पता नहीं है तो बच्चों की दिमाग में बहुत ज़दा confusion रहता है तो इस वीडियो में अगर आप वीडियो पूरा end तक देखते हो तो पूरा confusion आपका दूर हो जाएगा उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो बहुत अच्छा लगेगा इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना अच्छा लगे तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना सबसे पहले बात करते हैं कि इसका application form कब कब आता है तो मैं आपको बता दूँ कि Navy Tech का application form साल में दो बार आता है एक आता है in the month of July और दूसरा आता है in the month of November ठीक है तो Navy Tech और TES यानि कि Technical Entry Scheme को जो form आते हैं वो आगे पीछे ही रहते हैं आज-पास ही रहते हैं एक तरीके साब मान के चलो कि दोनों का form एक साथ भी आता है कभी-कभी ठीक है लेकिन इस बार due to coronavirus pandemic जो आपका TES का form में बहुत जल्द आने वाला है आप ये मान के चलो कि अगस्त में ही आपका form आ जाएगा और दोस्तों बहुत अच्छा opportunity आपके पास TES entry में direct आपको SSB मिल जाएगी और Navy Tech भी उसी टाइप की entry है जिसमें आपको direct SSB interview देने का मौका मिलता है without exams ठीक है तो Navy Tech का जो application form में इस बार कब आने वाला है तो इस बार आपको मैं बता देता हूँ आने वाले वीडियो मतला आने वाले आगे आप देखोगे न वीडियो तो आपको समझ आ जएगा कि कब form आने वाला है ठीक है तो दोस्तों अभी आप देख रहे हो Indian Navy का official notification ये इस बार का नहीं है आपको मैं बता दूँ ये है पिछले बार का यानि कि जो आपके November में exams जो November में इसका application form आया था ये उसका notification है तो इसके through मैं आपको बताता हूँ कि इसकी qualification क्या होती है इसमें जो date of eligibility है वो क्या है तो चलिए देखते हैं इसको ध्यान से तो सबसे पहले में आपको बता दूँ application form is for unmarried male candidates fulfilling the condition of nationality ठीक है और इसमें vacancies आप देख सकते हो कि 37 vacancies आई है यानि कि जो आपका November वाला attempt है इसमे 37 vacancies आई है लेकिन आपको मैं बता दूँ कि जो आपका July वाला attempt था इसमें vacancies जादी थी ठीक है लगबग 120 120 के around vacancies आई थी for the first entry ठीक है लेकिन तो second entry इसमें अब देख सकते हो कि 37 vacancies है अब eligibility condition आपको मैं बता दू eligibility condition which is very important eligibility condition है सबसे पहले तो आपको बता दूँ इसका date of birth है बिल्कुल same है TES का, Navy Tech का और NDA का तीनों का जो date of eligibility है बिल्कुल same है ठीक है qualification, educational qualification तो आप देख सकते हो past senior secondary examination 10 plus 2 pattern का आपके at least 70% marks होने चाहिए physics, chemistry, math aggregate में यानि कि PCM में आपके 70% होने चाहिए बिल्कुल same eligibility है जैसा आपने TES में देखा था ठीक है और TES में इसमें same eligibility है इसमें एक और है eligibility आप देख सकते हो कि at least 50% marks होने चाहिए 50% marks in English either in class 10th और class 12th यानि कि आपकी 50% होने चाहिए या तो class 10th में या तो class 12th में ठीक है ये तो एक educational qualification है लेकिन इसमें apply कौन कर सकता है who can apply देखो दोस्तो ये सबसे important है इसमें candidates who have appeared for J-Main ये तो 2019 के लिखा हुए क्योंकि पिछले साल का है लेकिन जो बच्चे भी J-Main में appear होते हैं यानि कि जिन लोगों ने J-Main का form भरा है और उसका paper देने जाते हैं वही लोग अब इस form के लिए apply कर सकते हैं उनके सिवा कोई बच्चा भी इस form को apply नहीं कर सकता भले आपके पास PCM हो लेकिन अगर आपने J-Main का exam दिया है तो ही आप इसके लिए eligible है ठीक है selection procedure क्या है यानि कि आपको जो SSB call letter है आपको पता है इसमें कोई exam नहीं है तो SSB call letter वो किस तरीके से आता है जो call letter है वो issue होगा आपको on the basis of J-Main rank के basis पे होता है इसमें call letter अब पूछोगे कितने rank चाहिए उसके बारे मैं आपको पताता हूँ कि मैं आपको पता हूँ कि जो पिछले J-Main's all India rank ध्यान देना all India rank J-Main's में अलग-अलग rank आती है जैसे कि journal की अलग होती है वो matter नहीं करेगा केवल all India rank आपके marks भी matter नहीं करने वाले ठीक है और जो लोग short list होंगे उनको SSB interview direct देने का मौका मिलेगा तो दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि आपके पास बहुत मतलब एक सुनहरा मौका है जो बच्चे भी J-Main's exam देते हैं उनको जरूर इस form को apply करना चाहिए ठीक है आपको cut off बताने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि SSB course मैंने एक launch किया है केवल 599 में इसका मैं वीडियो जो बनाया है उसको link अपने description box में दे दूँगा for TES and Navy BTEC direct entry दोस्तों आपको मौका मिलेगा SSB course SSB interview के बारे में बहुत deep में समझने का जो कि आपको मेरे खाल से इस rate पे कोई और समझाने वाला नहीं है ठीक है अगर आप NDA के exam देने वाले हो तो जरूर आपको exam से पहले भी ले सकते हो क्योंकि आपके पास इसका access हमेशा के रहेगा आ और SSB ऐसा नहीं कि आप एक महिने में दो महिने में सीख जाओगे आपको बहुत दीरे दीरे आपको हर चीज पता होना चीज कि मेरे को करना क्या है ठीक है तो अगर आप इस course को लेते हो तो आप समझ सकते हो क्या-क्या चीज़े आपको करनी चाहिए जिनको participate करना है उनको अपना नाम और मोबाइल नंबर मेरे को इस mail ID पे करना है email और आगे का process आपको mail के थूरू समझा दिये जाएगा कि आगे क्या-क्या चीज़े होने वाले है ठीक है तो बात करते हैं इसका cut-off कितना रहता याने कि J-Mains में कितनी rank होनी चाहिए कि हमको मौका मिल पाएगा Navy Tech का exam देने का तो मैं आपको बता दूँ जो पिछले बार याने कि जो पिछले बार जो entry थी for 37 vacancies आप इससे estimate लगा सकते हो ना जो पिछले बार जो entry थी उसमें लगभग लगभग जिनके 2 lakh rank थी 2 lakhs rank जिसके 2 lakh rank थी उसके 2 lakh के नीचे नीचे उनको SSB call letter मिला था इस बात कि मै आपको guarantee दे सकता हूँ कि मिला था उनको ठीक है यानि कि आप सोचों कि जिन लोगगे 2 lakh rank है वो eligible थे to give the SSB of Navy Tech और उससे पहले आपको बताता हूँ मैं उससे पहले तो ऐसा था कि इस form की बार में किसी का awareness नहीं थी तो इसके जो SSB call letter है 6 lakh 7 lakh 7 lakh rank वालों को भी मिली थी इससे लेकिन आपका awareness बढ़ गई है तो आप देखो कि आपने अगर जेमेंस में अगर 1.5 lakh तक भी score कर लिया तो आप मान के चलो आपको इसमें SSB interview मिलना confirm है ठीक है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि इस 2 lakh होना ही चाहिए इसमें आपका eligibility कि आप appear होना चाहिए ठीक है 3 lakh अगर आपकी possibility है कि आपको इसका SSB interview confirm मिलने वाला है और technical entry scheme में जिस तरीके से जो percentage का foundation आता है कि percentage 80% से उपर होने चाहिए वैसे 70% eligibility है लेकिन जो cutoff 80% से उपर जाता है 40 years लेकिन navy tech में ऐसा कुछ नहीं है आपके 70% भी क्यों ना हो आपको SSB callator मिल जाता है क्योंकि आपर जेमेंस के through आपका SSB interview मिलता है तो यह बहुत अच्छा मौका है आप लोगों के लिए कि आप अपना जो आने वाला exam है वो देने वाले आपको पता है जो आपका J-min's होने वाला है ना भी September में तो इसी के बाद ही आपका जो application form है for navy bteg entry वो open हो जाएगा ठीक है तो जो बच्चे भी eligible ह ज़रूर उनलोग को apply करना चाहिए navy bteg जो भी J-min's appear होते हैं आप लोगों को बहुत अच्छी entry मिलेगी और course के बारे में आपको मैंने बता दिया है कि आप जल्दी से जल्दी उस course को avail कीजिए इससे फायदा आपको यह होगा कि आपको हर चीज समझ आ जाएगी SSB interview के बा कि आपको प्राओव के बारे में आपको बारे में एंपको प्राट।